नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sanawal EduTech यूट्यूब चैनल। दोस्तों बात करेंगे शेखावाटी यूनिवर्सिटी BA BSc first year second year third year result कब तक डिक्लेयर होने वाला है। साथ साथ बात करेंगे जो बीकॉम का जो रिजल्ट जारी हुआ है शेखावाटी यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से वो कैसा रहा, कितने स्टूडेंट यहाँ पे सप्लीमेंट्री हैं, कितने पास हैं, उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। और जो बीएससी का जो रिजल्ट है और बीए के जो रिजल्ट है कब तक डिक्लेयर होंगे, इसके बारे में भी यहाँ पे अपडेट सामने आई है। तो ये बात करते हैं जो महत्वपूर्ण अपडेट आई है उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये है आज की सबसे महत्वपूर्ण अपडेट। दोस्तों बात करें शेखावाटी यूनिवर्सिटी की तरफ से बीकॉम की परीक्षा परिणाम जारी हो चुकी है। आज के न्यूज़पेपर की बात है अठारह से दो हज़ार तेईस का सात सौ स्टूडेंट सप्लीमेंट्री है। बीकॉम के अंदर 700 स्टूडेंट क्या हैं, सप्लीमेंट्री एग्जाम देने वाले। शेखावाटी विश्वविद्यालय ने शनिवार को बीकॉम के जो प्रथम, द्वितीय, तृतीय वर्ष के परीक्षा परिणाम जारी किए गए हैं। फाइनल ईयर में करीब आठ हज़ार से ज़्यादा विद्यार्थी हैं। यूनिवर्सिटी के जो परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर संजीव संजीव कुमार ने बताया कि शेखावाटी विश्वविद्यालय ने कॉमर्स के तीनों ईयर के जो परीक्षा का जो परिणाम है एक साथ जारी कर दिया गया। बीकॉम प्रथम में कुल छात्र पच्चीस सौ इकतीस विद्यार्थियों ने परीक्षा दी थी, जिनमें से उनसठ परसेंट विद्यार्थी क्या यहाँ पे पास हुए हैं। तो लगभग कितने इक्कीस परसेंट क्या विद्यार्थी यहाँ पे सप्लीमेंट्री हैं, कोई कुछ फेल भी हो चुके हैं। बीकॉम सेकंड ईयर की बात करें तो कुल विद्यार्थी चौबीस सौ सड़सठ विद्यार्थियों ने परीक्षा दी थी, इसमें से तिरासी परसेंट छात्र क्या हैं, पास हुए। और बीकॉम थर्ड ईयर में कुल इकतीस सौ उनचास विद्यार्थियों ने परीक्षा दी थी, इसमें से दोस्तों यहाँ पे छियासठ प्रतिशत क्या हुए हैं, पास हुए। तो थर्ड ईयर में सबसे ज़्यादा यहाँ पे फेल हुए हैं और सप्लीमेंट्री भी आए कुछ विद्यार्थियों तथा सात सौ विद्यार्थियों के सप्लीमेंट्री आए, यानी कि सात सौ विद्यार्थियों सप्लीमेंट्री एग्जाम देने वाले हैं। तो ये रिजल्ट है बहुत डाउन रहा है बीकॉम का तो। और अब जो बीएससी की बात करेंगे, बीएससी का जो रिजल्ट है कब तक आएगा और कैसा रिजल्ट यहाँ पे रह सकता है, क्योंकि बीकॉम के देखते हुए तो बीएससी का भी रिजल्ट क्या हो सकता है यहाँ पे डाउन रहने की संभावना है। तो दोस्तों बात करिए बीएससी के जो रिजल्ट है वो आपके पच्चीस जून से स्टार्ट हो जाएंगे आना। पच्चीस जून से एक साथ रिजल्ट भी आ सकते हैं, एक एक रिजल्ट भी आ सकता है। वैसे हो सकता है कि बीएससी के तीनों रिजल्ट दोस्तों एक साथ जारी किया जा सकता है। उसके बाद में बीए के रिजल्ट आपके जुलाई फर्स्ट वीक में आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो लगभग पच्चीस जून से यहाँ पे बीएससी फर्स्ट ईयर है और चाहे सेकंड ईयर चाहे थर्ड ईयर, तीनों रिजल्ट आना स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद में आपके आएंगे रिजल्ट बीए का रिजल्ट। और अब बात करें एमए एमएससी के जो भी स्टूडेंट है उनके दोस्तों रिजल्ट है वो जुलाई के फर्स्ट वीक से आना स्टार्ट हो जाएंगे, सेकेंड वीक से भी आएंगे स्टार्ट। ठीक है, तो जुलाई के अंदर M A M S C M com previous year final year के रिजल्ट आने स्टार्ट हो जाएंगे आप लोगों के। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को विशेषकर सब्सक्राइब कर ले। जैसे ही कोई रिजल्ट जारी होगा सबसे पहले अपडेट आपको दे दी जाएगी। Thank you.